सुबह के सारे आठ बच चुके हैं और देश के दूसरे छोटे शहरों की तरफ गूंडल शहर भी अलसाया हुआ सा नजर आ रहा है लेकिन देश के दूसरे छोटे शहरों से फर्क पयादा करती है 77 एकड में फैली गूंडल मंडी पूरे सौराष्ट के किसान अपनी फसल की सही कीमत के लिए गोंडल मंडी में इकठा है हर किसान को पता है कि बहतर से बहतर कीमत मंडी की निलामी में मिलेगी ही मिलेगी अभी यहां मुंफली की निलामी हो रही है गोंडल की इस मंडी में मुंगफली के अलावा कपाथ, धनिया, गेहुं और ऐसी तमान कमोडिटी की इसी तरह निलामी होती है इस निलामी से किसानों को कितना बहतर भाव मिलता है ये इन किसानों के चेहरे पर दिखने वाली संतुष्ट से साफ नजर आता है दूसरी मंडीयों के हिसाब से यहां इसकी व्यवस्ता बढ़िया है वोक्संस में इसमें भी पारदर सीदा है वोक्संस के बाद जो बजर होता है तोल वो भी एकदम सही होता है इसमें भी कभी गोल माल या वो कुछ दर नहीं रहता उत्पात की बहतर कीमत मिलने से बेडा, सेडा खाई, जाम नगर, अमरेली, पोरबंदर, केशोद और उना तक के किसान यहां खिचे चले आते हैं जाहिर है जब गुणवत्ता वाली इतनी किसमें एक साथ गोंडल बंडी में मिल रही हैं तो खरीदारों मिल मालिकों के लिए इससे बेहतर जगह कहां होगा गुणडल की इस मंडी की वज़ा से आजपास के गाउं के किसानों के जिनगी में खुशाली आई है खास कर धनिये के कारोबारियों के लिए तो दोनों हाथों में लड़ दू है बंडी पहले से ही उनके लिए वर्दान बनी हुई थी पिछले साल कमोरिटी एक्सचेंज NCDEX ने यहां डिलिवरी सेंटर खोल गया है अब हाल यह है कि चन्नई बंगलुरू के चक्कर लगाने से भी किसानों को मुक्ती मिल गई है मुनाफ़ा भी जबर्दस्त बढ़ गया है किसान बताते हैं कि अब हमें दूसरे राजियों में बेचने नहीं जाना पड़ता जिससे हमारा ट्रक भाड़ा भी बचता है पहले हमें 20 किलो के बैक पर 1000 रुके मिलते थे जो कि इस साल 2000 रुके तक पहुँच गया गोंडल बंडी में पारंपरिक फसनों के खेती के आधुनिक उतपाद में बदलने की अधुत कहानी भी दिखती है बाजार, तकनीक, सुविधा और बढ़ते मुनाफे ने एक पूरी श्रिंखला तयार कर दी है उस श्रिंखला की बुन्याद होती है किसानों का मुनाफा और इसी मुराफे के इर्दगिर्द बस जाते हैं क्लीनिंग सेंटर, ट्रांसपोर्ड और वेर हाउस जैसे उद्ध्यों साल भर पहले पांच ट्रेडिंग सेंटर वाले गुंडल के आसपा अब पचास से ज्यादा क्लीनिंग सेंटर मजे से चल रहे है 10 से 12 लाक बोरी धनिये की आवक अब मंडी में 40 लाक बोरी तक पहुच गई है पहले मतलब वह 15 सो था तो भी धनिया आने के बाद 25 सो हो गया पर ट्रीप का नहीं कमाई हो गया वेराम सिंग का जो अभी चालू साल थे जो मतलब चालू साल में इसमें भी आठ से दस लाख स्क्वेर फीट यहां पर गॉंडल में अवेलेबल था तो अभी अभी NCDX में कोरिंडर डिलेवरी सेंटर आया बाद में उसमें सोटेज हुआ है और अभी नया जो डेवलोपिंग है समझो दस से बारा लाख और स्क्वेर फीट अगले सीजन तक बढ़ जाएगा जनवरी डिसेंबर तक वेरावसिंग में और रियल एस्टेट में भी समझो कची जमीन थी भारमर के पास उसमें भी विगाद 10 से 15 लाख के पास आसपास था वह भी 15 से 20 लाख 5 लाख रुपिय उसमें भी प्लस हो गए और जो मंदी का महुल था वो प्लस हो गया सब गोंडल मंडी पारंपरिक भारत के इंडिया ड्रीम्स के मुकाबले की पहतर कहानी है जहां भारत और भारत का किसांग दूसरे आधुनिक उद्योगों से जरासा भी पिछड़ता नहीं दिखता अनाज मंडिया किसी भी शहर के सबसे बाहरी हिस्से में होती है लेकिन सच पूछिए तो यही जगह वो बैरोमीटर होती है जहां से उस शहर की या कहें तो उस पूरे इलाके की खेती और किसानी के हालात का पता चलता है और इस लिहाज से गोंडल की इस मंडी में पैर रख भूवन भासकर झाल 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 झाल